नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। चुनावी खबर है लेकिन थोड़ा हटकर है, अलग है और ये पहली बार बीजेपी के अंदर से खबर आई है। जी हां, खबर बड़ी है क्योंकि बीजेपी में भी टिकट के दावेदारी को लेकर मारामारी मची हुई है। जो वर्तमान सांसद हैं उनका टिकट कटवाने के लिए जो दूसरे नेता हैं जी जान से लगे हुए हैं और जब बात नहीं बनी, पता चला कि उनको टिकट नहीं मिला, यानी वर्तमान सांसद का टिकट नहीं कटा, तो उन्होंने वर्तमान सांसद को बदनाम करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ा है। जी हाँ, बीजेपी के MLC हैं सच्चिदानंद राय, ये महाराजगंज से लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते थे। काफ़ी कोशिश की, जो रैली हुई थी संकल्प रैली एनडीए की, उसमें भी पच्चीस हज़ार लोगों के लिए नाश्ते का प्रबंध किया था। सुशील MODI को लाकर घुमाया, दिखाया और टिकट का दावा किया, लेकिन बात बिगड़ गई, बात बनी नहीं। तब उन्होंने अंतिम हथियार आजमाया है, यानी सिग्रीवाल का कच्चा चिट्ठा खोला है। उन्होंने व्हाट्सएप मैसेज के जरिए हमारे पास भेजा है कि एक आर्टिकल, एक आलेख भेजा है, एक खबर भेजा है जो उनके द्वारा लिखा गया है, तैयार किया गया है और आरोप बड़ा ही गंभीर है। उन्होंने इस खबर का शीर्षक दिया है, चौकीदार के रहते सांसद ने की चोरी। चौकीदार के रहते सांसद ने की चोरी। राहुल गांधी तो लगातार ये नारे लगाते ही रहे हैं, चौकीदार। आगे की बात आप जानते हैं, हम नहीं कह सकते, लेकिन अब उनके MLC ने ही ये आरोप लगा दिया है, इस नारे को आगे बढ़ा दिया है कि चौकीदार के रहते सांसद ने की चोरी। जी हां, बीजेपी सांसद ने की चोरी। एक और जहां अपने करनामे से टिकट कटने की चर्चा से महाराजगंज के सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल हलकान हैं, वहीं उनके एक नए करतूत से बिहार की राजनीति गर्म हो सकती है, ये सच्चिदानंद राय लिखते हैं। और वो आगे लिखते हैं कि अपने क्षेत्र के लोकप्रिय महाविद्यालय हाफिजपुर बनियापुर में सचिव रहते हुए सरकार के तीन करोड़ से भी अधिक राशि का बंदरबाट कर दिया। इस केस में उन पर धारा 420, 467, 468, 471, 472, 477 ए और 409 ऑब्लिक 120 बी एवं तेरह डी की धाराओं के तहत चार्जशीट दायर किया गया है। यानी उनका कहना है कि चार्जशीट भी हो गया है उनके खिलाफ, लेकिन सांसद हैं, टिकट भी नहीं कटा। ये कैसी पार्टी है बीजेपी? तो अपनी ही पार्टी पर बीजेपी के MLC ने सवाल उठा दिया है। और जो बीजेपी के नेता ये दावा करते रहे कि भ्रष्टाचार से कोई समझौता नहीं, अब अपने ही सांसद का भ्रष्टाचार का पोल खोलकर पार्टी के दावे पर भी सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। जी हां, सच्चिदानंद राय आगे लिखते हैं कि मजेदार बात यह है कि इन्हीं धाराओं में लालू यादव जेल की हवा खा रहे हैं। भाजपा भ्रष्टाचार पर उनको पानी पी पी कर कोसती है। वैसे भाजपा में इनके कारनामे कोई नए नहीं हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में अपने लोकसभा क्षेत्र के सभी विधानसभा क्षेत्रों में इन पर पैसे से लेकर अपने टिकट की पैरवी का आरोप लगा था और जब ये इसमें सफल नहीं हुए तो इन्होंने पार्टी के प्रत्याशियों को हराने का काम किया था। सभी हारे प्रत्याशियों ने इनकी शिकायत अमित शाह से की थी, इनके भ्रष्टाचार की भी शिकायत अमित शाह से की गई थी, लेकिन कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं बिगड़ा, क्योंकि वो भाजपा के सांसद थे। तो जब बीजेपी के ही MLC सच्चिदानंद राय अपनी ही पार्टी के सांसद और वरिष्ठ नेता सिग्रीवाल पर इतने गंभीर आरोप लगा रहे हैं भ्रष्टाचार के, तो फिर अब बच क्या जाता है। जी हाँ, वो लिखते भी हैं कि इन्हीं आरोपों में लालू यादव जेल की हवा खा रहे हैं, इन्हीं आरोपों से घिरे लालू यादव को भ्रष्ट कहा जा रहा है, उनके परिवार पर लगातार बीजेपी हमला करती रहती है और इसी आरोप के बावजूद उनके पार्टी का सांसद मजे लूट रहा है। जी हाँ, तमाम शिकायतों के बावजूद दोबारा टिकट पाने के लिए बेताब है और हो सकता है कि उसको टिकट मिल भी जाए। तो आखिरी चांस उन्होंने लिया है सच्चिदानंद राय ने सिग्रीवाल का टिकट कटवाने का, और उनका भंडा फोड़ दिया है, काला चिट्ठा खोल दिया है। अगर सच्चिदानंद राय की ये चिट्ठी, काली चिट्ठी, जी हाँ, काला चिट्ठा आपको पसंद आए तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। और अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।